So hey guys, this is Jatin and you are watching Bollyviews So आज की इस वीडियो में हम लोग Bollywood movie Roke इसके Lifetime World Wide Box Office Collection के उपर चर्चा करने वाले हैं So इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे So movie Roke, जो की रिलीस हुई थी 5th of March 2010 5 March 2010 को मूवी को Friday के दिन रिलीस किया गया था Rating की बात करें तो बता दे कि इस मूवी को क्रिटिक्स तुवारा 5 में से सिरफ और सिरफ 2 stars 2 stars की ही rating जी गई थी वही बात करें screen counts की तो उस time movie को सिरफ इंडिया में ही रिलीस किया गया था और इंडिया में इस मूवी को 275 screens पे रिलीस किया गया था सिरफ 275 screens पे मूवी रोक एक होरर थ्रिलर मूवी है जिसको राजेश रन्शिंगे ने डायरेट किया था बताद कि ये मूवी राजेश रन्शिंगे के डायरेक्शन में बनने वाली डेब्यूट मूवी थी यानि की पहली मूवी थी हालन कि इस मूवी से पहले राजेश रंशिंगे कही popular televisions like, cid, फिर कोई है समेथ ऐसे कही popular television shows को direct कर जुके थे और उन्होंने इस मूवी के बाद भी कई सारे popular television shows को भी direct किया है साथ ही बता दे अगर हम इस मूवी के writer की बात करें तो इस मूवी के writer भी है नाचेश रंशिंगे producer की बात की जाए तो बता दे कि इस मूवी को सुमित सैगल, विपिन जैन एंड साथे कृष्णन चोधरी इन तीनोंने मिलकर produce किया था वही अगर हम इसके production house यानि की production banner की बात करें तो बता दे कि इस मूवी को icon films बैनर तले produce किया गया था चलिए बात करते हैं cast यानि की कलाकारों की तो मूवी रोप के अंदर तनुश्री दत्ता, उदीता गोस्वामी, सचिन खेडेकर, शाध रंधावा, विनोथ कपूर, अश्विनी कलसेकर, मुरली शर्मा, आरिफ जकारिया, एंड साथी, निशी घंदा, वाथ ये सारे इस मूवी के अंदर नजर आये थे बता दे की मूवी रोप, बॉक्स ऑफिस पर अजे देवगन के फिल्म अती थी तुम कब जाओगे, इस मूवी के साथ क्लैश हुई थी, अगर आप लोग अजे देवगन के फिल्म अती थी तुम कब जाओगे, इसका लाइफ टाइम वॉल वाइट बॉक्स ऑफिस कलेक्श बजेट और वर्डिट के बारे में चर्चा करने का तो मूवी ने इंडिया में अपने डे वन पर जो अपनी ओपनिंग नेट कलेक्शन की थी वो थी 16 लाक रुपे की 16 लाक रुपीज की मूवी ने इंडिया में अपने फर्स्ट वीकेंड यानि की पहले तीन दिनों में टोटल जो नेट कलेक्शन की थी वो थी 50 लाक रुपे की 50 लाक रुपीज की मूवी ने इंडिया में अपने फर्स्ट वीक यानि की पहले साथ दिनों में टोटल जो net collection की थी वो थी 69,75,000 रूपीज की इसके अलावा मूवी ने इंडिया में अपना जो टोटल lifetime net collection किया था वो था 76,25,000 का वही बात करते हैं मूवी का जो इंडिया का lifetime जो gross collection था ग्रॉस यानि की जिसमे tax GST include हो जाता है तो वो था 1,05,000,000 का मूवी को overseas market में नहीं release किया गया था यानि की मूवी का जो total collection है lifetime वो है 1,05,000,000 का रही बात budget की तो आपको बता दे कि मूवी रोख total 5,25,000,000 के budget में बनकर तयार हुई थी 5,25,000,000 मूवी का budget था अब उस इसाब से अगर हम verdict की बात करें यानि की hit और flop की तो बता दे कि मूवी रोख box office पर disaster साबित हुई थी जी हाँ दोस्तों मूवी की official verdict है disaster की तो उमीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको like करे, comment करे and साथी share जरूर कीजिए अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करना ना भूलिए अब आप लोगों से मुलाकात होती है अगली वीडियो में तब तक के लिए इस वीडियो में फिलहाल इतना ही जै हिंद